कबीरा सबते हम बुरे हमते भला है कोई जिन ऐसा कर बुजिया मीत हमारा सोई कबीरा ग्यान से भरी है तेरी महनी कबीरा ग्यान से भरी है तेरी महनी कबीर दाज कहते हैं दुनिया में हम सबसे बुरे हैं बाकी सब लोग हमसे अच्छे हैं जो जान बूज कर ऐसा निल्ने करता है वही हमारा मित्तर है वो जो अपनी आपको सबसे ज़्यादा समझदार या उंचा समझता है वो हमारा कभी भी हितेशी नहीं हो सकता मिश्री बिखरी रेत में हस्ती चुनी न जा तीड़ी है करी सब चुने तब साहिब को पाई कभीरा ग्यान से भरी है तेरी वानी रेत में चिन्नी की कण बिखरे हो तो हाती जैसा विशाल प्राणे उन्हें नहीं चुन सकता लेकिन छोटी सी चिन्टी उन्हें चुग लेती है इसी प्रकार अपने अभिमान और दोलत के गरव को त्याकर दीनता से छोटे होकर ही इश्वर को पाया जा सकता है लागी लागी क्या करें लागत रही लगा लागी तब ही जानिये निकसी जाए दुसा गभीरा ग्यान से भरी है तेरी वानी लग गई लग गई सब कहते हैं लेकिन जीवन में ऐसे नय जाने कितनी बार लग जाती है लेकिन असली ठोकर उसे ही जानिये जिससे मन और सरीर के सारे विकार निकल जाए अथार्थ सद्गुरू के ज्यान की ठोकर खाएं जिससे जीवन निर्मल हो जाता है भरी जन सोही जानिये जीवा करे न मार आठ पहर चितवन रहे गुरू का ज्यान विचार कभी रार ज्यान से भरी है तेरी वाणी कभी रार ज्यान से भरी है तेरी वाणी सच्चा प्रभु भग्त उसी को मानिये जो मूँ से कभी भी हिंसा वाले सब्द जिसे मारो पीटो आधि कभी भी नहीं निकालता बलकि हर वक्त समेशा प्रेम की बाते करता है वही सच्चा प्रभु भग्त हो सकता है उसा वादी वक्ती कभी भी प्रभु का भग्त नहीं हो सकता तुटिल वचन सबसे बुरा जारी कर सब छार सादू वचन जल रूप है वरसे अमरित धार कभीरा ग्यान से भरी है तेरी वाणी उटिल शबद बड़े कश्ट पुरण होते हैं जो सरीर को जला कर राक कर देते हैं लेकिन संत महात्मों के मिठे वचन सीतल जल की भांती होते हैं जो अमरित धारा बरसा कर सब का मन शान्त कर देते हैं पुटिल बचन नहीं बोलिये सीतल बेनले चिन गंगा जल सीतल भया परवत फोडा तिन कभी भी कुटिल और कथो शबद मत बोलिये हमेशा सोच विचार कर विवेक पुरुन सब्दों का उचार कीजिए जैसे शीतल निर्मल गंगा का जल कथोर परवतों को तोड़ फोर कर भी अपना मारक बना लेता है वेसी ही मिठी बानी बोलकर कथोर लोगों के मन भी बदले जा सकते हैं झाल